अभी एक बहुत ही लेटेस्ट क्वेश्चन जो ट्रेंड में है वो ये है कि offline classes versus online classes. ये हम सभी मानते हैं और मैं भी कि इस कोविड पीरियड में offline Classes का एक अच्छा ऑल्टरनेटिव Online Classes उभर के सामने आया। अगर ये कैमरा नहीं होता, मोबाइल नहीं होता, कंप्यूटर नहीं होता और सबसे जरूरी चीज इंटरनेट नहीं होता, तो मेरे जैसे बहुत सारे टीचर्स आप जैसे बहुत सारे अच्छे स्टूडेंट्स के कांटेक्ट में नहीं आते, इंटरेक्शन नहीं होता और ये जो दो साल हैं आपके, इसमें आपकी मेंटल ग्रोथ के ऊपर बहुत ज्यादा इंपैक्ट आता। हम इन दो सालों के अंदर अपने करियर को, अपनी नॉलेज को बहुत ज्यादा स्पॉइल कर लेते हैं। तो मैं ऐसा मानता हूं कि इन दो सालों के अंदर Online Classes ने जो हमारी नीड्स थी उसको 50 से 60 परसेंट तो जरूर पूरा किया है। 100 परसेंट डेफिनेटली मैं नहीं मान सकता कि पूरा किया है। अब इस प्रकार की जो टेक्नोलॉजीज हैं वो तो पुराने 15 साल से 20 सालों में डेवलप होना शुरू हो गई थी। तो अगर ये जो Online Classes का ऑप्शन है ये इतना ही बढ़िया होता तो 15 साल 20 सालों के अंदर इस टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कर लिया जाता और फिर तो सभी सिर्फ Online Classes ही अटेंड कर रहे होते, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। अभी जो सबसे ज्यादा डिमांड थी वो इसलिए क्योंकि इसके अलावा कोई और ऑल्टरनेटिव था ही नहीं। तो ये एनालिसिस करना बनता है कि Offline Classes versus ऑनलाइन, तो हम एनालिसिस करते हैं, कंक्लूजन आप निकालिएगा। मेरा ऐसा मानना है, जो आपने भी फील किया होगा, कि Online Classes के अंदर जो स्टूडेंट की कंसंट्रेशन है वो तो बहुत ही वीक होती है। और आप खुद मानते हैं कि अगर मैं किसी भी सब्जेक्ट पे अच्छा कमांड करना चाहता हूं तो कंसंट्रेशन तो सबसे टॉप क्लास होनी चाहिए। तो very less concentration in online classes. हम बहुत आसानी से हमारे जो वीडियो है उसको पॉज कर सकते हैं, हमारे सामने जो टीचर दिख रहा है वो एक बहुत छोटी सी मोबाइल स्क्रीन पर दिख रहा है, एक बहुत छोटे से कंप्यूटर स्क्रीन पर दिख रहा है। हम थोड़ी देर के लिए इधर चले जाएं, थोड़ी देर के लिए उधर चले जाएं। क्या Offline Classes में आप इस प्रकार का कोई भी स्टेप उठा सकते हैं? अगर आपको वॉशरूम भी जाना है, अगर आपको पानी भी पीना है, तो भी आपको अपने टीचर से Offline Classes के अंदर पहले परमिशन लेनी पड़ती है। आपकी कंसंट्रेशन वहां पर 100 परसेंट बनी रहती है, आप एकदम अलर्ट मोड में बने रहते हैं, जो मैं नहीं मानता कि Online Classes के अंदर तो पॉसिबल है। तो वेरी लेस कंसंट्रेशन। सेकंड, बोरियत भी बहुत ज्यादा होती है। क्यों? ऑब्वियसली ये जो पीयर कॉम्पिटिटर्स हैं, पीयर कॉम्पिटिटर्स मतलब एक आपके बाजू में इधर एक स्टूडेंट बैठा है, एक इधर एक स्टूडेंट बैठा है, वो जो आपको एनर्जाइज करते हैं, वो जो जब आपसे कोई टीचर क्वेश्चन पूछता है और सभी स्टूडेंट्स के बीच में आपको बहुत अच्छा बोलता है, गुड बोलता है, तो वहां से जो एनर्जी मिलती है, वहां से जो मोटिवेशन मिलता है अमंग योर पीयर कॉम्पिटिटर्स, ये तो मैं मान ही नहीं सकता कि ऑनलाइन के अंदर कभी भी पॉसिबल है। तो इसके लिए तो online classes को बिल्कुल जीरो नंबर मिलने वाले हैं। एग्रीड? तीसरा, ये जो one to one eye contact है विद योर टीचर, ये online classes के अंदर बिल्कुल मिसिंग है। One to one eye contact मतलब टीचर को offline classes के अंदर ये पता रहता है कि आप क्या कर रहे हैं, आप कॉपी में कितना अपना नोट्स मेंटेन कर रहे हैं, आपको कहां डिफिकल्टी जा रही है, इस टाइप की सारी जो बातें हैं वो offline classes के अंदर टीचर को पता रहती हैं। क्या इनमें से कुछ भी online classes के अंदर पॉसिबल है? नहीं। तो मेरा ऐसा मानना है कि ये सारे जो पॉइंट्स हैं, very less concentration, peer competitors, motivation, as well as one to one eye contact with your teachers, ये सब चीजें online classes में तो हंड्रेड परसेंट मिसिंग हैं। तो क्या फिर online classes का विकल्प हमको चुनना चाहिए? मैं देखिए इसके हंड्रेड परसेंट डिसफेवर में तो नहीं हूं। मतलब मेरा यह मानना है कि online classes का ऑप्शन आज उतना ही तुमको ऑप्ट करना चाहिए, अडॉप्ट करना चाहिए, जितना हम अपने खाने में चटनी को यूज करते हैं। अब आप बोलेंगे कि सर ये चटनी कहां से आ गई? भाई खाने को टेस्टी बनाने के लिए हम चटनी का यूज करते हैं ना, लेकिन खाना खाने की बजाय क्या मैं सिर्फ चटनी खाकर ही पेट भर सकता हूं क्या? नहीं, खाना खा के पेट भर सकता हूं, चटनी खा के पेट नहीं भर सकता। तो सेम मैं यही आपको बोलना चाहूंगा कि ये जो ऑनलाइन ऑप्शन है, ये ऑब्वियसली कभी आपकी अगर क्लास मिस हो गई तो उस समय आप एक रिकॉर्डेड लेक्चर देख लिए, या टीचर आपको समय-समय पर कुछ ऑनलाइन मोटिवेट करने के लिए पॉइंट्स बता रहा है, कुछ सब्जेक्ट को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आपको अगर कुछ वीडियो शेयर कर रहा है, आप उसको जरूर देख सकते हैं। तो इतना तो बनता है, लेकिन हंड्रेड परसेंट online classes का ऑप्शन तो अब बिल्कुल भी फेवरेबल नहीं है। तो मैंने अपना एनालिसिस किया, कंक्लूजन आपको ड्रॉ करना है। और अगर इस वीडियो से आपको लगा हो कि थोड़ा सा भी हेल्प मिली हो ऑनलाइन और ऑफलाइन को कंपेयर करने में, तो लाइक तो बनता है, और अगर लाइक बनता है तो डेफिनेटली कमेंट्स भी बनते हैं। और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो काम का है तो डेफिनेटली आप अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ भी जरूर शेयर करिए। तो मिलते हैं कुछ ऐसे ही अच्छे वीडियोस के साथ। Thank you.